नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको export import से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताता है, समझाता है India से कैसे export करें, India में इंपोर्ट कैसे करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको इसमें बनाने रहते हैं, किस तरह से मार्केटिंग करना है, बायर फाइंड करना है, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी आपको हमारे YouTube channel के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाती है। तो इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो में बढ़ते आगे बात कर लेते हैं आज के सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक की कि अगर आपको अपना पेमेंट सिक्योर करना है तो उसके लिए आपको क्या करना रहेगा, ऐसा क्या तरीका है जिससे आप अपने पेमेंट को सिक्योर कर सकते हैं और riskfree होके जो है export import के बिजनेस में आ सकते हैं। तो कई बार जो है एक क्रेडिट रिस्क निकल के आती है कि क्रेडिट पे कैसे काम किया जाए और उसको कवर कैसे किया जाए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों कि क्रेडिट रिस्क को कैसे कवर किया जाए और riskfree होके किस तरीके से export किया जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप export import के बिजनेस में आना चाहते हैं तो कई लोगों का सबसे पहला कंसर्न होता है कि सर पेमेंट कैसे आता है, पेमेंट किस तरीके से होगा और अगर क्रेडिट पे भी काम हो रहा है तो उसको कवर अप कैसे करना है। तो अगर आपको riskfree काम करना है, आपको बिना किसी भी तरीके की परेशानी में पड़े काम करना है, तो उसके लिए एक पूरा प्रोसीजर है। गवर्नमेंट आपको सपोर्ट कर रही है यहाँ पे, जिस प्रोसीजर को समझ के आप स्टेप बाय स्टेप प्रॉपर तरीके से export करके अपना जो रिस्क है उसको कम किया जा सकता है। सबसे बड़ा रिस्क जब भी कोई निकल के आता है वो होता है पेमेंट रिस्क, जो कि export import business के अंदर सभी के लिए एक सबसे बड़ा कंसर्न होता है कि सर अगर हम export कर भी दें तो पेमेंट कैसे आता है, पेमेंट होगा या नहीं होगा। या फिर कई लोगों का सबसे बड़ा कंसर्न होता है कि सर सामने वाली पार्टी जो है जेन्युइन तो है बट वो क्रेडिट मांग रही है, वो क्रेडिट हम उसको दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप क्रेडिट में काम कर रहे हैं तो अब आप riskfree होकर यहाँ पे काम कर सकते हैं। ये वीडियो में दी जाने वाली जानकारी से आपको सब पता चलेगा कि आपको बिना रिस्क के किस तरीके से काम करना है और अपनी क्रेडिट रिस्क को किस तरीके से कवर अप करना होता है। दोस्तों, हम यहां बात कर रहे हैं ECGC की, ExportCreditGuaranteeCorporation, जो कि एक तरीके के एंटरप्राइजेज है जो गवर्नमेंट ऑफ India की है और यहां ये आपको डायरेक्टली सपोर्ट प्रोवाइड कराती है किसी भी क्रेडिट रिस्क से सिक्योर होने के लिए। तो दोस्तों, जनरली होता क्या है कि कई बार हमें लगता है कि एक बायर है उसकी प्रोफाइल ठीक है, अब कई ऐसी कंट्रीज है जिनमें सिर्फ क्रेडिट में ही काम हो रहा है, वहां पे हमें काम भी करना है और हमें जो है पेमेंट के रिस्क को भी अवॉइड करना है। यहाँ पे जनरली होता क्या है कि कई लोग इस प्रॉब्लम में फंस जाते हैं कि अब यहाँ पे काम करें या ना करें और ये जो रिस्क निकल के आ रही है इस रिस्क को कवर अप कैसे करें। तो यहाँ पे आपको साथ देने आ रहा है ECGC ExportCreditGuarantee corporation, जिससे आप अब riskfree जो है export कर सकते हैं, क्रेडिट को भी आप यहाँ पे सिक्योर कर सकते हैं। तो ECGC क्या है दोस्तों, गवर्नमेंट की एक कंपनी है जो कि export में दिए जाने वाले क्रेडिट के ऊपर जो है आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड कराती है, या एक तरीके से कहें इंश्योरेंस प्रोवाइड कराती है। तो यहाँ पे जनरली जब भी आप export करें तो और आपको अपना प्रोडक्ट जो है सिक्योर करना है तो जनरली आपको ECGC export credit guarantee corporation का कवर लेके आपको export करना है, जिससे आपका सीधा सीधा जो कोई भी लॉस होने से यहाँ पे बच जाएगा। अब बात आती है कि सर ये करवाना कब होता है, किस टाइम पे ये कराना होता है ECGC cover up. तो देखिए दोस्तों, ECGC cover up किस टाइम पे कराना है आपको, आपको जब भी ऑर्डर आ जाता है बायर की तरफ से, जब भी आप पहले आप अपना ऑर्डर लें, ऑर्डर लेने के बाद आप अपना परफॉर्मा इनवॉइस बना के बायर को दें और वो परफॉर्मा इनवॉइस की कॉपी जो रहेगी वो आपको बायर से साइन और सील कंफर्मेशन उस पर ले लेना है। मतलब आप जब मेल पे बायर को भेजेंगे ये परफॉर्मा इनवॉइस की कॉपी, तो आप बायर को आपको बोलना है कि भैया इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए और इसके ऊपर जो है स्टैम्प और साइन करके हमें दे दीजिए एज अ ऑर्डर कंफर्मेशन। तो आपका ये ऑर्डर यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा। और जब आपको एक कंफर्म ऑर्डर बायर से मिल जाता है उसके बाद सिंपली ये कॉपी जो है परफॉर्मा इनवॉइस की आपको देनी है ECGC को। पहले ECGC को आपको सर्च करना है कि अगर आपके नियर बाय कोई ऑफिस है ECGC का तो आप जनरली वहां जा सकते हैं, डायरेक्टली वहां जाके अपना पॉलिसी ले सकते हैं, या फिर आप जो है वेबसाइट के थ्रू उनको कॉल करके या मेल करके भी ECGC की पॉलिसी ले सकते हैं। तो यहाँ पे जब आपके पास ऑर्डर आ जाएगा तो सिंपली वो जो परफॉर्मा इनवॉइस की कॉपी है आपको ECGC को मेल करनी है और आपको बोलना है कि भाई हमें ये बायर की जो है पॉलिसी लेनी है। तो ECGC के पास जब आपका मेल जाएगा तो ECGC जो है उसको चेकआउट करेगा, पूरे परफॉर्मा इनवॉइस को देखेगा, बायर की जो प्रोफाइल है उसको चेकआउट करेगा। यहाँ पे अगर बायर के नाम पे किसी ने पहले भी पॉलिसी ली होगी तो और अगर बायर डिफॉल्टर किसी भी कंडीशंस में हो गया होगा तो यहाँ पे ECGC आपको बता देगा या पॉलिसी इशू नहीं करेगा। तो ये भी आपके लिए एक सिक्योर टर्म्स हो जाता है कि आपको पता होता है कि अगर किसी ने पहले इसके नाम पे ECGC policy ली हो और बायर ने पेमेंट नहीं किया हो और ECGC ने उस क्लेम को कवर किया है तो ECGC आपको मना कर देगी। और अगर मान लीजिए कोई पॉलिसी अगर पहले से आई नहीं है ECGC के पास और ECGC उसकी प्रोफाइल चेक करती है बायर की और उनको लगता है कि नहीं ये ठीक है बायर और इसके साथ आपको पॉलिसी दी जा सकती है, तो ECGC ये सब चीज़ें चेक करने के बाद आपको पॉलिसी इशू करती है। पॉलिसी इशू करने से पहले आपसे कुछ आपके डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे, जो भी कोई जनरल डॉक्यूमेंट रहेंगे आपके, जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड्स वगैरह, कंपनी के पैन कार्ड्स वगैरह, कंपनी का पूरा डिटेल्स वगैरह आपसे लिया जाएगा। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि किस तरीके की पॉलिसी आप बनाना चाहते हैं। मतलब इसमें पॉलिसी के अलग-अलग टाइप्स होते हैं ECGC में, जैसे कि आप एक सिंगल बायर की पॉलिसी बना सकते हैं, वन टाइम पॉलिसी बना सकते हैं, या एक बायर के पूरे साल के टर्नओवर की पॉलिसी आप ले सकते हैं, या आप पूरे अगर मान लीजिए आपके चार पांच बायर हैं और उसकी जो पॉलिसी अगर आपको चाहिए तो वो भी आप बना सकते हैं, कंप्लीटली टर्नओवर की भी पॉलिसी बना सकते हैं। तो यहाँ डिपेंड करता है कि कौन सी पॉलिसी आप चाहते हैं। अब ये बायर आपका नया है और आपको लग रहा है कि मुझे तो बस इसी से रिस्क है, और मैं इसी के साथ जो है पॉलिसी करना चाहता हूं, तो आप सिंपली ECGC को बोलेंगे भाई इसी बायर की हमें पॉलिसी चाहिए, और जो वो परफॉर्मा इनवॉइस भी आप उसी बायर वाला ECGC को प्रोवाइड कराते हैं। फिर ECGC अपनी लिस्ट के अकॉर्डिंगली चेकआउट करती है कि भाई कौन सी कंट्री में कितना प्रीमियम वो आपसे चार्ज करेंगे। तो यहाँ डिपेंड करता है, 0.50% भी हो सकता है, 1% भी हो सकता है, 1.35% भी हो सकता है, 1.5% भी हो सकता है। तो आपकी जो भी इनवॉइस वैल्यू रहेगी उस वैल्यू पे आपसे इतना परसेंट ECGC चार्ज करेगी। तो जो भी कॉस्टिंग आपकी आने वाली है तो ECGC आपको बता देगा। Let's suppose आपका 10 लाख रुपए का इनवॉइस है और यहाँ पे 1% आपसे उस कंट्री के लिए चार्ज किया जा रहा है। सपोज आप यूके में export कर रहे हैं, अगर वहाँ का प्रीमियम 1% है और 10 लाख की आपकी इनवॉइस है तो 10 लाख रुपीज़ पे आपसे टेन थाउजेंड रुपीज़ ECGC में आपको जमा कराना रहेगा। और इनिशियल लेवल पे 1600-1700 रुपये उसकी प्रोसेसिंग फीस भी होती है जो भी आपको वन टाइम पे करनी पड़ती है। तो आप ये सब पैसा ECGC में जमा करा देते हैं तो फाइनली ECGC की पॉलिसी बनके आपके पास आ जाती है और इस तरीके से आपका पूरा शिपमेंट सिक्योर हो जाता है। अब जनरली आपको करना क्या है, ECGC लेते समय किस बात का ध्यान रखना है, जब भी आप ECGC का कवर लेते हैं या क्रेडिट पे भी काम कर रहे हैं, या मान लीजिए 50% बायर ने दिया है, 50% बीएल के अगेंस्ट देगा या कोई रिस्क है तब भी आप ECGC ले रहे हैं, या किसी भी टर्म्स कंडीशन में आप ECGC ले रहे हैं, तो आपको जनरली क्या करना है, हमेशा बैंक के थ्रू ही डॉक्यूमेंट कुरियर करने हैं। तो आपको ये एक बात हमेशा ध्यान रखनी है कि अगर आप ECGC का कवर लेते हैं तो बैंक के थ्रू ही डॉक्यूमेंट आप बायर को कुरियर करें, डायरेक्टली डॉक्यूमेंट बायर को यहाँ पे आपको कुरियर नहीं करना है। बैंक जो है आपको एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देंगे उसमें कि हाँ हमारे थ्रू ये डॉक्यूमेंट गए हैं और बायर से पेमेंट नहीं आया है। तो आरबीआई की गाइडलाइन भी यही है कि ECGC cover लेते समय आपको जो है बैंक टू बैंक की पूरे डॉक्यूमेंट यहाँ पे भेजने रहेंगे। तो आपको क्या करना है कि सारे ओरिजिनल डॉक जब आप शिपमेंट करते हैं उस टाइम पे जब डॉक्यूमेंट बन जाएंगे उसके बाद वो सारे डॉक्यूमेंट आपको अपने बैंक में सबमिट करने रहेंगे और आपका बैंक ही बायर के बैंक को डॉक्यूमेंट भेजेगा और बायर जो है अपने बैंक से वो डॉक्यूमेंट छुड़ा लेगा। इस तरीके से आपका ECGC cover होने में आपको और ज़्यादा मदद मिलेगी। अगर आपका पेमेंट ऑफ डीपी और डीए है तो आप बैंक के थ्रू आप काम करें और वहां पे आप जो है ECGC का कवर लेके काम करें। इससे क्या होगा कि आपका पूरा शिपमेंट प्रॉपर सिक्योर हो जाएगा। अगर किसी भी कंडीशन में अगर आपका पेमेंट नहीं आता है तो ECGC फिर उसको कवर अप करेगी। अब ECGC इसको 2 महीने या 3 महीने के अंदर मोस्टली कवर करने की कोशिश करती है। डिपेंड करता है कि आप किस कंट्री में काम कर रहे हैं, आपने किस तरीके से शिपमेंट किया है, डिलीवरी टर्म्स क्या रहा है, आपने बैंक के थ्रू किया या डायरेक्टली किया है, तो ये सारी चीज़ें आपको चेकआउट करनी रहेगी। और ECGC इन सब चीज़ों को देखेगा, पहले सारे डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करेगा। अगर पेमेंट नहीं आता है आपका तो 5 से 10 दिन के अंदर ECGC को इन्फॉर्म कर दें और ECGC सारे डॉक्यूमेंट चेक करने के बाद आपका जो क्लेमिंग प्रोसीजर है उसको आगे इनिशिएट करता है। ECGC पैसा कितना कवर करता है टोटल इनवॉइस वैल्यू का? ECGC जो है 80 से 90% जो है कवर करेगा टोटल इनवॉइस वैल्यू का। अगर आपकी इनवॉइस वैल्यू 10 लाख है और अगर आपका 80% कवर किया जा रहा है तो करीब करीब 8 लाख रुपए ही ECGC cover करता है। इसमें आपको पूरा कवर नहीं मिलता है, ऐसा नहीं कि पूरा इनवॉइस का कवर मिलेगा, आपको इनवॉइस वैल्यू पे जरूर चार्ज किया जाएगा जो भी उनका परसेंटेज है, 1% या 1.2% जो भी उनको प्रीमियम चार्ज करना है वो चार्ज करेंगे, बट आपका जो लॉस जो इसमें कवर होगा वो करीब 80 से 90% तक का रहता है। अलग अलग प्रोडक्ट के हिसाब से ये जो है अलग अलग हो सकता है, 80% भी होता है, 90% भी होता है। तो लेट्स सपोज आपने 10 लाख का ऑर्डर किया है तो 9 लाख रुपए आपके ECGC यहाँ पे सिक्योर करेगा, 90% वो आपका सिक्योर कर रहा है। तो दोस्तों तो इस तरीके से ये ECGC के बारे में जानकारी है, जहां पे आप अगर क्रेडिट में भी काम करना चाहते हैं तो आसानी से आप काम कर सकते हैं। आपको बस ECGC का कवर लेना है और आपको यहाँ पे बैंक के थ्रू डॉक्यूमेंट भेजने हैं। बट मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि सबसे पहले आप कोशिश करें कि एडवांस पेमेंट पे काम किया जाए या लेटर ऑफ क्रेडिट के ऊपर काम किया जाए। आप जो है किसी भी तरीके के क्रेडिट में जनरली बायर को ना दें। अगर आपको लगता है कि नहीं बायर जेन्युइन है और ये पेमेंट कर देगा और आप 100% श्योर हैं तभी आप करें। बाकी फिर आप ECGC के माध्यम से जाएं जहां पे आप जो है अपने पेमेंट को सिक्योर कर सकते हैं। आई होप दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्लीटली export एंड इंपोर्ट तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा export import का सेवन डेज का ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम, जिसके अंदर हम आपको कंप्लीटली सिखाते हैं कि India से export कैसे किया जाए, India से इंपोर्ट कैसे किया जाए, क्या प्रोसीजर है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने हैं, बायर कैसे ढूंढा जाता है, पेमेंट कैसे लिया जाता है, शिपिंग कैसे की जाती है, इन सारी चीज़ों के बारे में प्रैक्टिकल नॉलेज जो है हमारे सेवन डेज के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपको प्रोवाइड कराई जाती है। या फिर आप थ्री डेज का ऑफलाइन ट्रेनिंग सेशन कोटा राजस्थान में भी आके ले सकते हैं। ट्रेनिंग के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.